हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Tech Mahindra की। Tech Mahindra जिसके अंदर गिरावट रुकने का नाम नहीं ले रही है, ऊपर के लेवल से स्टॉक अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है। आप देखिए अठारह सौ अड़तीस रुपये का यहाँ पर इसने हाई लगाया था और इस टाइम ग्यारह सौ नब्बे रुपये के आसपास काम कर रहा है। तो देखिए काफ़ी अच्छी खासी करेक्शन इसके अंदर हो चुकी है। और देखें किस टाइप का चार्ट पैटर्न ये फॉलो कर रहा है, कहाँ पर ये बेस बना सकता है, किस लेवल के ऊपर नज़र रखनी चाहिए। फंडामेंटल्स अच्छे हैं कंपनी के, बट कहाँ पर हमें लेना है, कहाँ पर नज़र रखनी है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो चार्ट स्ट्रक्चर देखिए, सबसे पहले वीकली चार्ट हमने यहाँ लगा रखा है। 33.80 की आरएसआई है, काफ़ी बिग स्ट्रेंथ शो हो रही है। और यहाँ पर देखिए जो बेस बनाता हुआ स्टॉक इस लेवल टाइप से एक अप ट्रेंड में था। काफ़ी बार इस स्टॉक ने इस लेवल के ऊपर सपोर्ट लिया है और उसके बाद एक अप ट्रेंड में स्टॉक नज़र आया। यहाँ पर देखिए काफ़ी बार इसने रेजिस्टेंस फेस किए हैं यहाँ पर, और यहीं से रेजिस्टेंस फेस करता हुआ स्टॉक नीचे की तरफ भी गया। बीच के लेवल्स और भी बनते हैं, बट इस टाइम पर उनको लगाने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमने सिंप्लीफाई से रखा है, इस टाइप से आपको पैटर्न दिखाने की ज़रूरत थी कि स्टॉक एक अप ट्रेंड के अंदर था पूरी तरह से, और यहाँ पर पैटर्न अब चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है। एक जो अप ट्रेंड था अब एक डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक चलता हुआ अब नजर आ रहा है। चार्ट स्ट्रक्चर थोड़ा सा वीक हुआ है। यहाँ पर देखिए डेली चार्ट पर अब क्या हो रहा है कि जो आपको चार्ट पहले मैंने दिखाया वो इस टाइप से है, एक स्ट्रॉन्ग लाइन को ये फॉलो कर रहा था और यहाँ पर देखिए जैसे ही स्टॉक ने यहाँ पर इसको ब्रेक डाउन दिया, इस लाइन को जो सपोर्ट लाइन बनी हुई थी इसकी काफ़ी टाइम से, तो स्टॉक देखिए काफ़ी नीचे जाता हुआ नजर आया। ये लाइन अगर आप देखेंगे लगभग लेवल थे चौदह सौ रुपये के आसपास के, यहाँ पर इसने इसको ब्रेक डाउन दिया, अभी ग्यारह सौ नब्बे रुपये के आसपास स्टॉक काम कर रहा है। अगर इस लाइन को हम थोड़ा सा और बड़ा करके देखें डेली चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर देखेंगे कि इस लाइन के ऊपर स्टॉक अब रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। आपको इसके अंदर कोई भी पैसा तब तक नहीं लगाना है जब तक इस लाइन के ऊपर ब्रेकआउट नहीं देता है। अब देखिए काफ़ी बार कैंडल्स इसके आसपास बनी है, बट इस लाइन को ये ब्रेक नहीं कर पा रही है। अब देखिए बिल्कुल क्लोज हो गई है, जहाँ पर थोड़ा सा दूर हुई थी, बट यहाँ पर अब क्लोज होती हुई नजर आ रही है, बट इस लाइन के आसपास ही है, बट इसको क्लोज नहीं कर पा रही है, क्लोजिंग बेस पे क्रॉस नहीं कर पा रही है। और नीचे के लाइन पर देखिए एक अच्छा खासा सपोर्ट बना हुआ है, मल्टीपल लाइंस इसके आसपास बनी है और स्टॉक थोड़ा सा ऊपर होता हुआ नजर आया, बट एक डाउन ट्रेंड में है स्टॉक, इसलिए जो भी लो बनेगा वो इससे नीचे ही बनता हुआ नजर आएगा पहले लो से। तो देखिए बिल्कुल डाउन ट्रेंड में आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा। R S I twenty eight point six four की है, यानी स्ट्रक्चर काफ़ी वीक हो चुका है। जैसे मैंने आपको बताया बाय आपको तभी करना है जब ये स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकले। वो यहाँ निकलेगा यहाँ निकलेगा नहीं कह सकते, बट जब भी निकलेगा तो अच्छा मोमेंटम प्ले कर सकता है, क्योंकि जो लंबे टाइम के रेजिस्टेंस होते हैं वो काफ़ी अच्छा पैसा बना के देते हैं जब टूटते हैं। तो सपोर्ट यहाँ पर है, तो देखिए अगर स्टॉक यहाँ से अब नीचे की तरफ आता है और यहाँ पर सपोर्ट लेता है तो ग्यारह सौ बीस रुपये के आसपास के पहला लेवल निकल कर आता है। यहाँ पर अगर स्टॉक आता है ग्यारह सौ सत्तावन, देखिए आज टच किया इसने, 1190 अभी चल रहा है। तो इस लाइन को अगर ये होल्ड, होल्ड करता है, सपोर्ट लेता है, इसके ऊपर इसके आसपास आता है तो ग्यारह सौ बीस रुपये का पहला सपोर्ट निकल कर आता है और उसके बाद जो निकल कर आता है वो है एक हज़ार साठ रुपये के आसपास का। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए, जिस टाइप से IT stocks में करेक्शन हो रही है, अच्छे खासे ब्लू चिप स्ट्रॉन्ग जिनके फंडामेंटल अच्छे हैं उनके अंदर भी करेक्शन काफ़ी अच्छी खासी होती हुई नज़र आ रही है। लगभग अठारह सौ लेवल से स्टॉक जो है बारह सौ के भी नीचे पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए। ऊपर आपको तभी खरीदना है जब इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकले, अगर आप मोमेंटम प्ले करना चाहते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर स्टॉक थोड़ा सा स्टेबलाइज होना स्टार्ट करे, गिरावट रुकनी स्टार्ट हो, उसके बाद आपको खरीदना है। तो नीचे के लेवल सबसे पहले ग्यारह सौ बीस और एक हज़ार साठ ये दिखाता हुआ नजर आ सकता है। अगर इस लाइन को ये टच करता है तो, इस लाइन को ब्रेक करता है तो हम स्टॉक को फिर से रिव्यू करेंगे। और अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेडिंग कीजिए, क्योंकि ये स्टॉक जो है फिर आपका पैसा स्टक कर सकते हैं। ट्रेडिंग का सिंपल रूल है, स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेडिंग करनी है। चार्ट स्ट्रक्चर जरूर वीक है बट अच्छा स्टॉक है, जब चलना स्टार्ट होगा तो काफ़ी अच्छा रिटर्न्स दे सकता है। डाउन ट्रेंड इसके अंदर इस टाइम चल रहा है, जब अप ट्रेंड होगा तो काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस भी ब्रेक करेगा और अच्छे खासे रिटर्न्स दे सकता है। थैंक यू, धन्यवाद।